अस्सलाम वालेकुम welcome back to the new video. तो आज मैं आ गई हूँ एक मज़ेदार सी रेसिपी के साथ अगेन। तो आज इस वीडियो में हम तीन रेसिपीज़ बनाने वाले हैं, यानी तीन रेसिपीज़ एक ही वीडियो में, और तीनों ही रेसिपीज़ बहुत ही इजी और सिंपल से मसालों में होने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम ले लेंगे सबसे पहले one tablespoon ginger garlic paste, four tablespoon बेसन, half cup vinegar, ten piece fish के जो कि एक किलो बराबर है, हाफ टी स्पून गरम मसाला, one teaspoon red chilli powder, two pinch अजवाइन, वन टेबल स्पून कसूरी मेथी, वन टेबल स्पून भुना कुटा मसाला। ये भुना कुटा मसाला होममेड है और इसकी रेसिपी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड करूँगी, आप जाके ज़रूर देखिएगा। One tablespoon salt, salt आप अपनी टेस्ट के मुताबिक यूज़ कीजिएगा according to your taste. One teaspoon crush pepper यानी कि कुटी हुई मिर्चें। इसके बाद हमें कोई कंटेनर या बाउल ले लेना है, इसमें हम सारे स्पाइसेस ऐड करेंगे। स्पाइसेस ऐड करने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें हम विनेगर ऐड करेंगे और जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करने के बाद हम मसाले को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। मिक्स करने के बाद हम इसमें बेसन ऐड करेंगे। बेसन ऐड करने के बाद उसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसकी गुठलियों को ख़त्म कर लेंगे। और फिर अब इसमें हम फ़िश ऐड करके अच्छी तरीके से मसाला लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से हमें मसाला लगाना है ताकि सारी फ़िश में मसाला लग जाए और फ़िश के अंदर तक वो मसाला जाए, ताकि खाने में भी फिर उतना ही मज़ा आए। इस तरीके से हम अपनी सारी फिशेस में मसाला लगा लेंगे। अब हम कसूरी मेथी ऐड करेंगे दोनों हाथों की मदद से क्रश करके और इसको भी फ़िश के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और यहाँ देखें, ये हमारी फ़िश का मसाला लग चुका है। अब हम इसको कवर करके साइड पर रख देंगे एक दो हार्स के लिए। अब हम जाते हैं टमाटर की चटनी की तरफ़। तो यहाँ हमें चाहिए एक किलो टमाटर, दस हरी मिर्चें, दो प्याज। इनको हम इस तरीके से कट कर लेंगे। हरी मिर्चों को बारीक बारीक सा। फिर हम फ्राई पैन में हाफ़ कप ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल गर्म होने के साथ ही हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। प्याज ऐड करने के बाद हम इनको सौटे कर लेंगे। हमें इसका कलर चेंज होने तक हम इसको फ्राई करना है। और अब हम इसमें वन टीस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप सॉल्ट अपने हिसाब से यूज़ कीजिएगा। फिर हम इसमें टमाटर और हरी मिर्चें भी ऐड कर देंगे। इसको फिर मिक्स करेंगे और कवर कर देंगे टमाटर गलने तक। यहाँ देखिए, ये टमाटर कम्प्लीटली गले नहीं है, लेकिन हमें थोड़ी थोड़ी देर में चम्मच चलाना है कवर आउट करके ताकि टमाटर चिपक ना जाए। अब हम जाते हैं अपने फ्राइड आलू की तरफ़। तो इसके लिए हमें चाहिए एक किलो आलू, छः सात कड़ी पत्ते, वन टीस्पून ज़ीरा, पाँच बड़ी हरी मिर्चें, वन टीस्पून सॉल्ट। सॉल्ट आप अगेन अपनी मर्ज़ी के हिसाब से यूज़ कीजिएगा, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। वन टीस्पून क्रश पेपर यानी कि कुटी हुई मिर्चें और दस से बारह लहसुन की कलियाँ। इसके बाद हम देखें लहसुन को इस तरीके से चॉप कर लेंगे। हरी मिर्चों को भी हम बीच में से काट लेंगे और फिर एक कढ़ाई लेंगे जिसमें हाफ़ कप ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल ऐड करने के बाद ज़ीरा और कड़ी पत्ता ऐड करके उसको हल्का सा सौटे कर लेंगे। फिर हम इसमें लहसुन डालेंगे और इसको भी हल्का सा सौटे कर लेंगे। Then हम इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। हरी मिर्च को पकाने के बाद हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। आलू ऐड करने के बाद हम अच्छी तरीके से इन सबको मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे और क्रश पेपर ऐड करेंगे और इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसको कवर कर देंगे आलू गलने तक। यहाँ देखें, ये हमारे टमाटर अच्छी तरीके से गल चुके हैं और यहाँ पे हमारे आलू भी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं।
अब हम टमाटर को अच्छी तरीके से भून लेंगे और ये हमारी सारी डिशेस रेडी, यानी कि आलू भी और टमाटर की चटनी भी। अब हम फ़िश को फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई पैन में हम ऑयल लेंगे, ऑयल में हम फ़िश को फ्राई कर लेंगे। हमें ध्यान रहे कि सबसे पहले ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए, देन हम इसमें फ़िश ऐड करेंगे। मीडियम फ्लेम में हमें इसको कुक करना है ताकि ये जल ना जाए। एक साइड से ये हो चुकी है, हम इसको अब टर्न कर लेंगे दोनों साइड से ताकि ये अच्छे से कुक हो जाए। देखें कितना अच्छे से कलर आया है। अब हम इसको दूसरी साइड से भी कुक होने देंगे। फाइव टू सेवन मिनट में ये दूसरी साइड से भी अच्छी तरीके से कुक हो जाएगी। देखिए यहाँ पे ये हमारी फिशेस भी रेडी हो चुकी है। और अब हम इसको सर्व करते हैं। यहाँ देखिए ये हमारी तीनों मज़ेदार सी डिश रेडी है और उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।